नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बेबी का सूट। तो ये हम Plazo Suit बना रहे हैं। तो इसको बनाने के लिए तो हमारा ये कपड़ा है वो है दो मीटर, दो मीटर कपड़ा है। तो इसको हमें पहले डबल करना है। इसका अर्ज बड़ा है, ये देखिए इसका अर्ज है वो बहुत बड़ा है, लेकिन ये कपड़ा दो मीटर है। तो कपड़े को पहले हम डबल करेंगे इस तरीके से, और इसको ऐसे एक बार और डबल करना है क्योंकि चार पल्लर होने चाहिए, यहाँ पे चार होने चाहिए। तो हम पहले अपनी लंबाई का निशान लगाएंगे। तो जैसे हमारी लंबाई है कुर्ती की अट्ठाईस इंच, अब देखिए जैसे हमारी कुर्ती की लंबाई अट्ठाईस इंच है तो यहाँ पे ले लेंगे हम तीस इंच। अब देखिए हमारी चेस्ट है तेईस, तो हमने यहाँ पे डबल करके लिया है नौ इंच, यानी हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो अठारह इंच की है और लंबाई है वो है तीस इंच। अब ये कपड़ा चौड़ाई में ज़्यादा है तो जो ज़्यादा कपड़ा है उसको काट लेंगे। बिल्कुल आसान और सरल तरीके से बताऊंगी मैं आपको, क्योंकि आपकी लंबाई जितनी तो आपको लंबाई लेनी है और कपड़े की चौड़ाई आपको अपने हिसाब से लेनी है जितना आप घेर रखना चाहते हैं नीचे का। जैसे यहाँ पे कुर्ती का घेर कितना रखना चाहते हैं, अगर आप बीस इंच का घेर रखेंगे इस तरीके से तो आपको बाईस इंच लेना है। तो हमने यहाँ पे सोलह इंच का घेर रखना है तो हमने अठारह इंच लिया है कपड़ा चौड़ाई में। अब हमें अपनी फिटिंग का निशान लगाना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से आप देख लें, चार पल्लर होने चाहिए और बंद वाली साइड पे हमारा गले की Cutting होगी। अब शोल्डर का निशान लगाएंगे तो बारह इंच है हमारे शोल्डर, तो छः इंच यहाँ पे लगाएंगे। आर्महोल लेंगे हम यहाँ पे पाँच इंच। अब यहाँ पे लगाएंगे चेस्ट का निशान। तो जैसे तेईस इंच है हमारी चेस्ट, तो तेईस का आधा साढ़े ग्यारह, तो साढ़े ग्यारह का आधा करेंगे इसको ऐसे, तो पौने छः आ रहा है, पौने छः आएगा। फिर हम इसमें एक इंच रखेंगे ढीले के लिए, उसको थोड़ा ढीला भी रखना है, तो सात इंच पे निशान लगाना हमें फिटिंग का। इसको ऐसे करके डबल करके सात इंच पे। अब जैसे हमें इसको कहाँ से खोलना है, यहाँ से खोलना है, तो वो भी हमें अपनी लंबाई लेनी है कि हम इसको कहाँ से खोलेंगे। तो हम यहाँ पे सोलह इंच पे इसको खुला रखेंगे, सोलह इंच से। तो यहाँ पे हमारी ये हिप है, सोलह इंच पे हिप होगी। अब ये हमने चेस्ट का निशान लगा दिया। अब हम यहाँ पे लगा लेंगे कमर का दस इंच पे।
ये हमारी कमर हो गई, यहाँ से यहाँ तक दस इंच। तो जैसे बेबी का कुर्ता है तो जैसे उसकी जितनी चेस्ट है उतनी ही उसकी कमर है। तो यहाँ पे भी हमें सात इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से, और यहाँ पे हमें साढ़े छः इंच पे लगाना है कमर पे। कमर पे हमें आधा इंच कम करना है। तो इस तरीके से हमें अपने निशान लगाने हैं। अब जैसे हमें घेर रखना है, यहाँ पे सोलह इंच का घेर रखना है, तो हमने यहाँ पे कपड़ा लिया है वो नौ इंच लिया है। तो इसको देखिए हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे इस तरीके से। अब ये हमारे फिटिंग के निशान है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक इंच सिलाई के लिए, डेढ़ इंच या एक इंच, आप जितना भी लेना चाहें उतना आप सिलाई के लिए ले लें इस तरीके से। अब इसको देखिए यहाँ पे जोड़ देंगे। अब यहाँ पे आधा इंच की गोलाई का निशान लगा देंगे। ये हमारा गोलाई हो गई आरोमल की। अब गले की Cutting, यहाँ पे हम गले की चौड़ाई लेंगे दो इंच, गले की लंबाई लेंगे हम साढ़े तीन इंच। आधा इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा तो ये तीन इंच का तैयार रहेगा। चौकुटा निशान, उसके बाद गोलाई। अब Cutting कर लेंगे। अब देखिए यहाँ से हमें खुला रखना है तो कैंची का कट लगा लेंगे। अब देखिए ये कुर्ती की Cutting हो गई। अब एक चौकुटा कपड़ा लेके हमें इसके ऊपर रखना है, तो वो मैं आपको बताऊंगी कैसे इसको जोड़ना है। अब इसका जो पजामा है उसकी Cutting करेंगे। अब देखिए पजामे की लंबाई है छब्बीस, यहाँ पे हमारे कपड़े की जो लंबाई है वो है तीस इंच। तो हमें पजामे की चौड़ाई कैसे लेनी है, जितना हम यहाँ पे अपनी जो ऊपर की साइड कमर पे चौड़ाई रखना चाहें उतनी Cutting कर लें। तो हम यहाँ पे रखेंगे चौड़ाई बीस इंच। तो कपड़े को पहले हमें इस तरीके से डबल करना है।
डबल करने के बाद जैसे हमारा यहाँ पे कमर की जो चौड़ाई है वो हमें 18 इंच की रखनी है, तो यहाँ पे हम 9 इंच लेंगे और इसको हमें ऊपर की साइड ऐसे निशान लगाना है। अब आसन 1 इंच हम इसको छोड़ देंगे सिलाई के लिए, तो इसको छोड़ के यहाँ से हमें अपना आसन रखना है यहाँ पे 10 इंच पे, इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए 1 इंच लेंगे, पहले हमें 1 इंच ऐसे लेना है, फिर ऐसे, फिर इसको देखिए ऐसे जोड़ देंगे। ये हमारा यहाँ पे चौकुटा हो गया। इसको हमें गोलाई में Cutting करनी है यहाँ से। तो ये हमारा पूरा आसन है वो 11 इंच का है, ये देखिए 11 इंच है। अब देखिए नीचे हमें प्लाजो बनाना है, तो प्लाजो की जो मोरी है वो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, 8 इंच या 7 इंच। तो हम यहाँ पे 9 इंच रखेंगे, तो 9 इंच हम यहाँ पे इसको ऐसे लेंगे इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे हमें ऊपर की साइड कमर पे इस तरीके से Cutting करनी है। अब जैसे हमारा ये उल्टा है तो ऐसे रखेंगे एक साइड, तो पहले हम नीचे मोरी पे सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए पहले हमें नीचे मोरी पे सिलाई लगानी है, उसके बाद यहाँ से हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई हमें यहाँ तक ही लगानी है, यहाँ तक, यहाँ तक हम सिलाई लगा लेंगे और मोरी पे सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद यहाँ पे भी ऐसे ही सिलाई लगानी है मोरी पे और यहाँ तक। फिर हम एक पल्लर इधर का लेंगे, एक पल्लर इधर का, और यहाँ से हम इसको ऐसे जोड़ लेंगे ऊपर से ऐसे। और इसी तरीके से हम जो नीचे का पल्लर है उस पर भी ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे, ऐसे ही जोड़ेंगे। अब जोड़ने के बाद फिर हम यहाँ पे नेफे पे सिलाई लगा लेंगे और उसमें इलास्टिक डाल लेंगे। अब मैं आपको कुर्ती बताती हूँ। अब देखिए ये काफ़ी कपड़ा बचा हुआ है हमारा। अब देखिए हमने ये चौकुटा कपड़ा लिया है, तो इसको ऐसे रखेंगे और इसके ऊपर रखेंगे हम ये कुर्ती। तो यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे गले के ऊपर। उसके बाद ये कपड़े को काटेंगे और फिर यहाँ पे ये चौकुटा कपड़ा है इसकी भी गोलाई में Cutting करके और इसको अंदर की साइड दबा देंगे। इसी तरीके से हम दूसरा पल्ला तैयार कर लेंगे और फिर इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। उसके बाद बनाएंगे चाक। सिलाई हमें यहाँ तक ही लगानी है। फिटिंग की सिलाई जैसे हम लगाएंगे तो यहाँ से हमें ऐसे करके सिलाई लगानी है यहाँ तक। फिर दोबारा सिलाई लेके आएंगे। उसके बाद फिर हम ये चाक बना लेंगे। चाक बनाने के बाद फिर हम बाजू लगाएंगे। तो इसी तरीके से हमें अपनी पूरी कुर्ती तैयार करनी है। अगर आप पे Stitching नहीं आती है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में देख लें। ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, तो आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो अब हम इसकी जैसे कपड़ा बचा हुआ है तो बाजू की Cutting कर लेंगे। ये कपड़ा बचा हुआ है तो यहाँ पे देखिए हमारा ये कपड़ा है, इसकी जो चौड़ाई है वो तेरह इंच है। तो इसको डबल करेंगे। डबल करने के बाद इस तरीके से डबल, अब यहाँ पे Cutting का निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे लेंगे हम दो इंच और इसको देखिए ऊपर की साइड हमें ऐसे ले जाना है तिरछा, यहाँ से ऐसे करके। अब जैसे यहाँ पे हमें अपनी लंबाई देखनी है, कितनी लंबाई रखनी है, तो हमें अपनी बाजू की लंबाई रखनी है छः इंच। तो एक इंच हम इसमें सिलाई के लिए रखेंगे, सात इंच ले लेंगे और यहाँ से थोड़ा सा मोरी की Cutting कर लेंगे। तो ये हमारी दोनों बाजू तैयार है। तो ये हमारी बाजू हो गई और ये हमारी कुर्ती, ये हो गई हमारी कुर्ती की Cutting और प्लाजो की Cutting. आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।